India versus Pakistan, Rohit Sharma, Babar Azam, Ranjan Madugalle, the match referee, all in readiness. Rohit will spin the coin. Babar, you won the toss. What have you decided?
Definitely देखें जी बारिश हो रही है तो हम पहले स्विमिंग करना चाहेंगे।
तो कल इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का सुपर फोर मैच था, जहाँ पर इंडिया ने पूरी तरह से पाकिस्तान को डोमिनेट कर दिया। इंडिया ने पहले बैटिंग करते हुए 356 रन बनाए, जिसके जवाब में पाकिस्तान सिर्फ़ 128 रन पे ऑल आउट हो गई। टॉस के टाइम पे पाकिस्तान टॉस जीतकर बॉलिंग करने का फैसला करती है और जब इंडिया अपने प्लेइंग इलेवन अनाउंस करती है तो रोहित शर्मा बोलते हैं कि अचानक से श्रेयस अय्यर को एक बैक स्पैज्म हो गया है और उसके जगह पर के राहुल खेलेंगे।
हम ठीक है वो अरे अरे जीप लेके आओ। अरे अस्पताल ले चलो। हम ठीक है। ठीक कहाँ है? ठीक कहाँ है? ठीक है। कुछ नहीं हुआ। अरे चल बेटा चल उठा उठा अरे असगर चाचा कुछ।
इस मैच के बाद श्रेयस अय्यर का इंटरव्यू लिया गया। भाई हमने सुना कि तुम्हें बैक स्पैज्म हुआ है। हैं मुझे कभी बैक स्पैज्म हुआ? मैं तो बिल्कुल फिट हूँ और मुझे कोई इंजरी नहीं है। हाँ वो बात अलग है कि बैक स्पैज्म कल हुआ था और इंजरी का दर्द आज हो रहा है। भाई श्रेयस अय्यर का लक भी खराब है, इतने टाइम से मैचेस मिस कर रहे थे और जब ये इंडिया टीम में वापस आए तो इनको ज़बरदस्ती ये बोल के बाहर कर दिया गया कि तुमको इंजरी है और उनके जगह पर के राहुल खेलते हैं और ऊपर से के राहुल सेंचुरी भी मार देते हैं। अब मुझे तो नहीं लगता कि श्रेयस अय्यर टीम में वापस आ पाएँगे। भाई कल के मैच में पाकिस्तानी बॉलर्स को काफ़ी बुरी तरीके से इंडियन बैट्समैन ने धोया है। पहले ही ओवर में एक रिकॉर्ड बन गया था जहाँ पर रोहित शर्मा शाहीन अफरीदी को एक सिक्स लगा देते हैं। ये सबसे पहली और इकलौती बार था जब ओडीआई में शाहीन अफरीदी को पहले ही ओवर में सिक्स पड़ा हो। फिर इसके बाद शुभमन गिल भी काफ़ी सारे चौके मारते हैं और काफ़ी अच्छी इनिंग खेलते हैं 52 बॉल पर 58 रन की। शुरू में रोहित शर्मा उतने फास्ट नहीं खेल रहे थे, पर आगे जाके जब शादाब खान बॉलिंग पर आते हैं तो रोहित शर्मा सेवन बॉल्स पर 25 रन मार देते हैं। भाई इस पॉइंट पर तो मुझे लग रहा था कि रोहित शर्मा ज़रूर डबल सेंचुरी बनाएँगे, बट आगे जाके शुभमन गिल और रोहित शर्मा दोनों की विकेट गिर जाती है। फिर के राहुल और विराट कोहली खेलने आते हैं, इन दोनों की विकेट लास्ट तक नहीं गिरती है। दोनों ही सेंचुरी मार देते हैं और इंडिया का स्कोर 356 रन हो जाता है। अब इतने रन तो पाकिस्तान से भाई तीन इनिंग में भी नहीं बन पाते। भाई यहाँ पर सारे ही बैट्समैन ने पाकिस्तानी बॉलर्स की काफ़ी अच्छे से पिटाई की, बस सबसे अच्छे हमारे के राहुल थे, जहाँ पर शादाब खान को इतनी मार पड़ रही थी, बट उन्होंने यार इंसानियत के नाते शादाब खान का एक मेडन ओवर खेल दिया। अब के राहुल भाई टीम में वापस आए और मेडन ओवर ना खेले, ऐसा हो ही नहीं सकता। जोक सपाट भाई के राहुल ने काफ़ी अच्छा कमबैक किया और शायद से डेढ़ साल बाद ओडीआई में सेंचुरी मारी है। और पाकिस्तान के 150 फेंकने वाले बॉलर्स को तो इतना मारा कि वो स्लोअर बॉल डालने पर आ गए थे। हारिस रऊफ तो भाई अपना आधा स्पेल डालकर ही इंजरी का बहाना लेके चला गया। भाई हर क्लास में एक लड़का ऐसा होता ही है जो कि पिटाई वाले दिन या फिर बुक चेकिंग के दिन क्लास नहीं आता। बिल्कुल वैसे ही हारिस रऊफ का हाल था। इस मैच में सिर्फ़ नसीम शाह ने अच्छी बॉलिंग की, बट वो भी आगे जाके इंजर्ड हो जाता है। अब पाकिस्तान की जब बैटिंग आती है तो इमामुल हक जसप्रीत बुमराह को उनका एल्बो स्ट्रैप निकालने बोलते हैं, जो कि बुमराह निकाल कर अंपायर को दे देते हैं, बट इसके बाद बुमराह इमामुल हक की विकेट भी ले लेते हैं।
भाई वर्ल्ड के नंबर वन बैट्समैन नेपाल आजम को हार्दिक पांड्या बोल्ड कर देते हैं, जिसके बाद पाकिस्तानी फैंस का रिएक्शन कुछ ऐसा था।
ये वेस्ट इंडीज के बच्चों से पिट रहा था इसने बाबर को यकीन दिला दिया कि मुझे कोई भी मार लेगा।
अच्छा अच्छा आप मैं चलो यार देखा मैंने।
उसके बाद इसने ऐसी गंदी बॉल डाली डाली है यार हमारे कप्तान को ख्याल तो कर ले।
और इसके बाद एक के बाद एक विकेट गिरते गई और पाकिस्तान टीम ऑल आउट हो गई 128 रन पर। इन्होंने विराट कोहली से सिर्फ़ छह रन ज़्यादा मारे थे। कुलदीप यादव ने काफ़ी अच्छी बॉलिंग की और पाँच विकेट्स ले लिए। कुलदीप यादव ने भी बता दिया कि क्या फ़ायदा 150 के पेस से डालने का जब 80 वाला ही तुम्हारी विकेट लेके जाए। इस मैच में जडेजा के बॉलिंग पर आगा सलमान को आग के नीचे बॉल लग जाती है जिससे खून निकलने लगता है और के राहुल उसको चेक करने जाते हैं। अब इसके कमेंट्स देखा जाए तो एक बंदा लिखता है कि गंभीर होता तो दूसरी आँख में भी मार देता, वेयर is the rivalry. भाई इस मैच में सबसे अनोइंग प्लेयर मोहम्मद रिजवान ही था, क्योंकि जब भी इंडियन प्लेयर्स एक बॉल को मिस कर रहे थे तो हर बार वो अपील कर रहा था जैसे कि वो आउट हो। भाई एक बार के लिए के राहुल ने भी हंस दिया था, जो कि भाई सेंचुरी मार के भी नहीं हँसते। अब बात कर ले इस मैच के कुछ रिकॉर्ड्स के तो ये सबसे पहला ऐसा मैच था जो कि इंडिया ने रिज़र्व डे पर जीता हो। ये पाकिस्तान के सामने इंडिया की सबसे ज़्यादा रनों की जीत थी, जो कि थी टू रन की। अब इस मैच के बीच में शाहीन अफरीदी बुमराह को एक गिफ्ट देते हैं।
अरे यार thank you thank you thank you so much नहीं नहीं बिल्कुल यार thank you so much thank you thank you so much यार thank you thank you thank you so much thank you.
ये छोटा सा गिफ्ट मैंने कहा दे दूँ अल्लाह उसको हमेशा खुश रखे और नया बुमराह बने। Good luck माशाल्लाह उसको मिलेगा।
Bumrah भाई, तुमने आज काफ़ी अच्छी बॉलिंग की, thank you. तुम्हारा फेवरेट बैट्समैन कौन है? Thank you. अगला मैच खेलोगे या फिर नहीं खेलोगे? Thank you. तुमने इमामुल हक को कैसे आउट किया? Thank you. चलो भाई मैं फिर चलता हूँ। Thank you. भाई ओवरऑल ये मैच देखकर काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया। इंडिया ने पूरी तरह से डोमिनेट किया था पाकिस्तान को। अब इंडिया ने सुपर फोर में सिर्फ़ एक ही मैच खेला है और वो भी वो जीत गए। अब उनको सिर्फ़ एक ही मैच जीतना है क्वालिफाई करने के लिए। वहीं पर पाकिस्तान की हालत इंडिया ने काफ़ी खराब कर दी। अब ये भी कंफर्म नहीं लग रहा है कि अगला मैच जीत कर भी वो क्वालिफाई कर पाएँगे। भाई हराओ तो ऐसा हराओ कि सामने वाली टीम फाइनल में भी ना जा पाए और उनकी आधी टीम इंजर्ड भी हो जाए।